दोस्तों ये बड़ा ही इंट्रेस्टिंग फ्रेम है जो आज आप देख रहे हैं इस फ्रेम के अंदर बहुत सारे ऐसे खुबसूरत हिंदी उद्ध हैं इंडियन उद्ध के तेल हैं जो मेरे जो भी व्यूवर्जें सब इंट्रेस्ट रखते हैं इसमें तो मैंने सोचा कि ए इंडियन उद्ध से जुड़ी मेरी यादे हैं एक बात जान लीजिए दोस्तों कि भारत में जो उद्ध मिलता है वो सबसे पुराना है क्योंकि सबसे पहले उद्ध की खोज यहीं हुई थी फिर यहां से धीरे धीरे अलग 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 देशों में गई अलग अलग कल्चर उद्ध की लकडी से यानि की अगर उट की लकडियां जो होती है उसमें कोई कभी भी अगर इंफेक्शन लग जाए किसी भी कारण से चोट लगने पर किसी भी तरीके का फिजिकल इंसल्ट या कीडों ने डैमेज किया हो या चीटियों ने खा लिया हो कहीं से या फिर किसी लकडी में लग जाता है उसमें एक खुश्बू होती है इसलिए उसका इस्तेमाल धूप के तौर पर बहुत सारे कल्चर्ज में किया जाता है और इंडिया में भी किया जाता है जिसे हम अगरबती बोलते हैं अगरबती का कॉंसेप्ट नहीं से आया अगर आप मिडल इस्ट म है हमारा उसमें उसमें भी बहुत तरीके की विराइटीज हैं अलग अलग तरीके के प्रेड़ हैं अलग अलग रीजन हैं उनके अपने एक टिपिकल अपना एक पेक्यूलियर स्मेल होता है वहां के वातावरन के वज़े से वहां की सॉईल का जो कॉंटेंट होता है मिनरल क खुश्बू है जो है लकडी से निकलती है लकडी जो हती है दोस्तों उद की कुछ इस तरीके से दिखाई देती है यही है नाचरल वाइल्ड बखूर अब इसके आप टुकड़े टुकड़े करके या फिर इसका पाउडर बना कर भी आप अगर बत्ती बना सकते हैं तब भी आपको यही खुश्बू आएगी जो काला पार्ट आप जो देखना है इस लकडी पर यह अगरूट का इंफिक्शन है इसी लकडी को बकूर के तोर पर जलाया जाता है कोईले के उपर अगर इस लकडी को हम डाल दें ऐसी लकडी को तो उसके अंदर से बहुत प्यारी सी मी मीठी खुश्बू निकलती है उद की खुश्बू हमेशा दोस्तों मीठी होगी थोड़ी सी मस्की होगी और उसकी खुश्बू बहुत लांग लास्टिंग होती है लेकिन लांग लास्टिंग अगर कपनों पर लग जाए या फिर अगर आपने अपने घर में बहुत जबर ये जो चीज है दूस्तों ये सबको नहीं पता होता क्यूंकि अलग-अलग ग्रेड होते हैं लकडियों के और उससे अलग-अलग तेल निकलते हैं ये दूस्तों मैं बात करना चाहता था अलग-अलग तेलों की हमारे गभाई है जिनको आपने हमारे वीडियोज में पहले भी देखा होगा तो जाकिर भाई जो है वो मुझे से मिले लगभगाथ से तीन, दो या तीन साल पहले तब तक मैं अजरवूड से अलरेडी फैमिलियर था बहुत सारे बड़े बड़े ब्रैंड्स इस तरीके के ब्रैंड्स जो है अरश कर्फीम्स भी आते हैं उनके अलग-अलग अतर भी आते हैं यानिकी इत्र और हो काफी फेमस है इंटरनाशनल मारकेट में भी जो भी ओड्र का सर्कल है ओड्र लगाने वालों का इंटरनाशनली वहाँ पर यह जाने माने ना मैं तो जो हाइस कॉलिटी के उद जो है उनका टेस्ट उनका लुटफ मैंने पहले ही उठा दिया था मुझे छोटे-छोटे सैंपल्स भेजे जाते थे टेस्ट करने के लिए रिवियू करने के लिए मेरे दूसरे चैनल पर जो इंग्लिश चैनल है एक्जॉर्टिक सेंट्स या फिर जो भी फोरम्स हैं वहाँ पर मैं लिखता था और भी दो तीन लोग है हमारे इंडिया में जो इस तरीके के मुझसे भी पहले से शौकीन है फिर दीर करके मैं इस फील में आगे बढ़ गया तो जाकिर भाई जब मुझे एक खास चीज जो पता चली कि हमारे भारत में भी अलग अलग स्मेल प्रोफाइल्स हैं वरना मार्केट में कमर्शियली दोस्तों तीन चार चीज़ें मिल जाती हैं है ना हिंदी कदीम हिंदी स्यूफी इस तरीके के नाम के कमबोडी स्यूफी ट्रिपल ए ग्रेड डबल ए ग्रेड दोस्तों ये ग्रेड जो है सबसे पहली बात तो स्टैंडरडाइज नहीं है एक आपको अंदाजा लगाने के लिए अलग अलग ग्रेडों का इस्नाल होता और ये खुचबू है जो है एक तरीके से कहली जिए कि इन नाम के तरफ नाम कौम इन टरेंड वो आपको बता देता हूं कि जो अपर ऐसाम के जो तेल होते हैं वो थोड़े से खटे होते हैं थोढ़े से ज्यादा मस्की होते हैं ज्यादा लिदर होते हैं लो़र ऐसाम यानि कि बाकी जो पर फाइल Zeus हो ग आपके नोर्थ-पी सिटेड्स हैं is टेड् टिपिकल आपको इमली की चटनी की खुश्बू जरूर मिलेगी उसके टॉप नोट्स में और वो जितना तेल पुराना होता चला जाए जैसे कि यहाँ पर ये एक बहुत खुबसूरत तेल है जाकिर भाई का अगर उड़ असाम इनका ब्रैंड है मानिक करके इनों निकाला थ ठेल भी अवेलेबल नहीं है बहुत छोटे चोटे बैचिस बैचेज बेचते हैं लार्ज बैचेज नहीं बयचते है तो ये फोड़ा सा हो जाता है कि सब के फाच मेन नहीं आपाथा तो देखिए इसमें लिखा है साउट असाम मानिक नो तो तूस्ट करक हैं और इसमें च चॉकलेट हो गया डेरी मिले टाइप के उसमें एक क्रीमी थिकनेस जो कह सकते है चॉकलेट की वो मिलती है फिर इनका दूसरा जो तेल है ये लाओस का है दोस्तों इनके एक अंकल थे वो अब नहीं रहे अंकल अंकल ने बहुत ही जबरदस्त काम किया था तो ये नाइंटीन फाइव का उद है राजा लाओस तो ये लाओसी तेल है लेकिन दोस्तों इसका जो स्ट्रक्चर है बढ़ाई ही खुबसूरत है ये मैं कह सकता हूं कि वन अब दो मॉस्ट प्रेशियस ओईल्स में इसको गिना जाता है ये कम्यूनिटी फोरम्स पर एक बार आवार्ड भी म कि प्रोफाइल हर जगे नहीं मिलते राजा लाओस जो है काफी स्मोकी तेल है थोड़ा सा इसमें स्ट्रॉंग नोट्स आते हैं लकडी के थोड़े से शार्पिश जैसे कि आप परिंट वार्निश जो होता है हमारा उस तरीके का स्ट्रॉंग अकॉर्ड आता है अगर मिठा सा थी है दोस्तों जो इसकी पहचान है वो हुच्वू यहां पर काफी देर तक लास्ट करती थी लेकिन बह। जिंट्ल खूझ नहीं होते हैं इन सब जो अरोमा एनहीं सरस होते हैं वो इस्तेमार नहीं होते है fixative इस्तिमाल नहीं होते उद अपने आप में fixative है लेकिन उद जो है बहुत gentle अरोमा है दोस्तों ये उन कह लीजिए शौकीन लोगों के लिए है जो अपनी खुजबू के साथ समय बिता सकते हैं समय देना चाहते हैं बढ़ाते नहीं है घबराते नहीं है उनको projection से ज़्यादा मतलब नहीं है उनकी बड़त सुफियाना जिसको कह सकते है खुजबू है वो तो उद का जो है दोस्तों असली मज़ा है उसकी gentleness में अगर वो जो है बहुत ज़्यादा strong powerful उद हो तो दोस्तों उद नहीं हो सकता और उसका मज़ा आप कभी नहीं उठा पाएंगे वो खुजबू के तोर पर अलग बात होगे लेकिन उद जो है gentle smell होनी चाहिए फिर इन्हों ने एक बहुत यूनीक चीज निका ली कलाकासी नाम से बहुत famous उद जो है होती है जो अपना संत्रा कह लीजिए उसमें जो एक citrusy सी मिठास होती है वो कलाकासी तेलों में काफी हद तक देखने को मिलती है इसके लिए ये famous है काफी clean oil है ये बाकी तेलों की तरह musky नहीं है strong जैसे की आरम सुंग हो गया जो नागा लेंड का तेल है मेरे हिसाब से मेरा one of the favorites बहुत ही strong बहुत ही powerful और musky तेल है उसके बाद इन्होंने निकाला Lushai Hills अब Lushai Hills की क्या बात करो मैं Lushai Hills अपने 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 एक unique profile बहुत ही मीठा बहुत ही simple woody इसमें ज्यादा musky tones नहीं है और धीरी धीरे करके डिवेलप करता है बड़ा स्कून वाला तेल है तो इस तरीके का profile भी अगर बुड़ा सैम ने offer किया यानि कि जाकिर भाई ने offer किया फिर अभी इन्होंने कुछ हाल-फिलाल में निकाला था अगर आप उत के शौकिन है और आपने इनके तेल ट्राइक है तो half long महलदार तो half long भी जो है मीठा तेल है थोड़ा सा खटा भी है थोड़ा सा fresh है फिर इन्होंने निकाला काला कासी नागा तो काला कासी नागा जो है commercial brands, महेंगा तेल बेचते हैं बट कलाकासी अगर उनकी reality की बात की जाए वास्त विक्ता की बात की जाए तो कलाकासी एक simple तरह की लकडी है जिसमें एक appearance होता है, मतलब उसको देखकर उसका जो लकडी का जो texture होता है और कहली जीए कि जो हमारे केले के पेड़ होते हैं, यानि की बनाना ट्री जो होता है, उसका जो बार्क का जो appearance होता है, उस तरीके का दिखता है थोड़ा सा काला है, उसमें red spots बीच में दिखते हैं, उसे कलाकासी पतली पत्तियां होती हैं, बैसिकली flat pieces होते हैं, और ये चीज़ मैं को confirm कर सकता हूँ, क्योंकि मैंने industry experts के साथ बैठ कर ये बातें की हैं, discussion की हैं तो ये कलाकासी में एक मिठास होती है दोस्तों उस मिठास को जो पुराने पुराने तेल होते हैं, उसमें ये मिठास, skin पर तेल लगाने के तीन या चार गंटे बाद आती है हाँ दोस्तों, जो सबसे महेंगे सबसे special जो तेल होते हैं, जो अब के जमाने में तो available भी नहीं है बहुत ही जो पुराने पुराने जो भी leaders हैं, industry leaders हैं, उनके पास special तेल रहते हैं, अपने guests को sample करने को मिलता है, luckily मैं भी उन में से एक हूँ, मैंने भी एक बार try किया है, या फिर बहुत महेंगे दामों में इनको royal houses को बेचा जाता है और luxury houses को बेचा जाता है बहुत कम लोगों के लिए ये सब collection अवेलेबल है क्योंकि यह लोगों को ये चीज़ समझ नहीं आती और काफी expensive भी हो जाता है फिर दोस्तों, इन्होंने एक special तेल निकाला जिसकी मैं बात करूँगा और ये वीडियो मैंने बनाया भी खास इसी के लिए क्योंकि Instagram पर मैंने इसे देखा तो मैं encourage हो गया बनाने के लिए ये जो है, मेती जो है इनका तेल जो है बहुत ही खास तेल है special तेल है इसकी मैं क्या बात करूँ दोस्तों ये एक typical Indian profile है अगर आप ऐसा तेल लगाएंगे तो आप समझ जाएंगे की खासियत क्या है Indian हूद की, सबसे जादा इसको लगाने का मज़ा तभी है दोस्तों जब आप रात में, शाम में घर लोटे हों अपने काम से, हराम से नहाद होकर फ्रेश होकर बैठे और थोड़ा सा ठंडा मौसम जरूर होना चाहिए बारिश का मौसम या फिर हो तब भी बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए थोड़ा सा दोनों कान के पीछे हलका हलका लगा लिजिए और वो खुझबू को धीरे धीरे डिवलप करने दीजिए शरीर पर और कहीं लगा कर उटको बर्बाद करने से कोई फाइदा नहीं है क्योंकि इसकी खुझबू का मज़ा तभी आता है जब आपका हीड में मुव्मेंट है जब सर हिल रहा हो या फिर आप अपने काम में बिजई हो थोड़ी थोड़ी हवा का जो जो जोगा आएगा धीरे से हवा उसकी खुझबू को खीच कर आपके पास लेकर आएगा तभी इसको समझने का आनंद है दोस्तों कि उद में ऐसी खासियत क्या है और ऐसा नहीं है कि ये किसी टिपिकल कल्चर के लोग लगाते हैं अगर बक्ती हर कल्चर में इस्तिमाल होती है हर मंदिर में इस्तिमाल होती है दरगा में इस्तिमाल होती है पुजा पार्ट जो भी है या फिर जो तो वहाँ पर भी उद का इस्निमाल आप कर सकते हैं अगर एक एक्जॉटिक सा स्मेल अगर आपके घर में आए तो बड़ा अच्छा लगेगा गैस को कुछ यूनीक स्मेल आए तो तो दोस्तों ये सारी खुजबू है थोड़ा समय लगाईए धीरी धीर करके उद पहचानना सीखें ये आपको एक्सपीरियंस से आएगा जितना जादा आपका अनभव बढ़ेगा इस फिल्ड में और अगर आपको शौक है तो दीरी दीर करके पैसा बरबाद ना करें समझें कि गर्मी में लगाने वाला उद बिलकुल भी तेल नहीं है अगर उद का तेल आप गर्म अगर इसकी खुश्बू का मजा ले सकते हैं और अगर कम मात्रा में लगाएंगे तो आप दूसरे लोगों को भी ऐफेंड नहीं करेंगे क्योंकि इसकी जो इसका जो समेल है वो थोड़ासा उफेंडिंग होता है थोड़ासा शारप होता थोड़ासा इनिमलिक होता है तो दूसरे लोग जो हैं घवरा सकते हैं इसकी स्मेल से कि कि इनिशियली किसी भी उद को एस्पेशली जो हमारा इंडियन है वह बहुत ही पावर्फुल होता है बहुत स्ट्रॉंग उसमें मस्की लेदरी कंपोनेंट कह सकते हैं लेदर चमड़ी की खुशबू आती है तो वह थो होती है उसकी लपट जादा होती है तो वह जादा दूर तक फैलता है तो ये सारी चीज़े हैं जो हिंदी उद को गवर्ण करती है और भी तेल है दोस्तों जैसे कि उद जीरी जीरी जो मेरा परसनल फेवरेट है अगर उद आसाम का वो यहां पर नहीं है वो मैं अपने पा वासाम में एक बहुती स्पेशल टाइप का चिली मिलता है जिसे कहते हैं नागा वाइपर फॉरन में कहते हैं वहां पर भी काफी प्रचलित है और हमारे लोकल में कहते हैं भूत जो लोकिया या भूत भगाने वाला जो है चिली है वो बतलब हलका सा अगर आपने टेस्ट क लेवर्स होते हैं वहां की चीजों में बहुती स्ट्रॉंग नैच्रल होती है चीजें बहुत प्रकृती ने बहुत एक कह लिजिए की बहुत प्यार से सवा रहा है हमारे नौर्थ यूस्ट को तो दोस्तों वहां पर थोड़ी सी स्पाइसी खुजबू आती है उस उस जिर प्यारी सी मीठी सी लपट जो है वो आती है जो कहते हैं खुजबू को डिस्क्राइब करते समय वो उठकर आती है और स्पेशली विंटर्स में तो दोस्तों लगाकर मजा ही आ जाता है तो यह होता है दोस्तों इंडियन उड़ अगर इसमें और भी कुछ विराइटी जाती हूँ एडलटरेट करके थोड़ा सा कमबोडियन तेल मिलाकर ज्यादा ज्यादा ज्यार ज्यादा जो है तेल मार्केट में कमर्शियली दोस्तों तेल को सथा बनाने के लिए सब करना पड़ता है क्योंकि इस तरह के तेल आप खुद ही सोचई दोस्तों 1995 का तेल ऑल्मोस्स 20 तो अब भी ट्राय कीजिए और जोस्तों कोई ऐसी चीजिस नहीं है कि सब को पसंड आये सबसे पहली बात है, तो धीरे धीर हर चीज को ट्राय कीजिए, अच्छा ना लगे तो जबरदस्ती लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन चीजों को समझें कि यह बस एक रिव्यू चानल नहीं है जहाँ पर प्रफिम को उठाकर रिव्यू किया जाए मैं चाहता हूं कि आपको आपकी जो भी ट्रेडिशनल खुश्बूएं हैं आपको समझाओं क्योंकि बाकी जगह इनका काफी वैलियू है काफी लोग इज़त करते हैं स्पेशली जो चाइनीज जैपनीज मारकेट से वहाँ पर इनकी काफी इज़त है तो मैं चाहता हूं कि हमारे भी जो भाई बंदू है इस चीज़ को समझें और जानने की कोशिश करें क्योंकि फिर जो है मज़ा आएगा अगर आप चीज़ों को समझेंगे कहले जीजिए कि एक साइंटिफिक नॉलेज भी है जो हर जगस बहुत अच्छे से इसको यह जो इस वीडियो में मैंने जितनी बातें आपको बता दी यह सालों साल बैठकर मैंने समझा है experience कि हां मैं लगी हूं as a reviewer और बस reviewer नहीं as कहली जी कि as an informed customer कि मैं इतनी सारी चीज़ें decipher कर सकता हूं वरना बहुत लोग नहीं कर पात कि ऐसे लोगों से जो है नाता जुड़ता चला गया तो जाकिर भाई जो है अगर वूट असाम के उनको मैं यह special episode dedicate करता हूं क्योंकि उनकी वज़े से काफी कुछ जानने मिला और काफी साल से हमारी दोस्ती है और इस वज़े से दोस्ती है हमारा common love है उद और दोस्तों नीचे डाल दूँगा और email ही वो पसंद करते हैं और आप उनको email पर contact कर सकते हैं email के दोरा बात कर सकते हैं अपने oil के preferences जो भी आपको ग्यान चाहिए आप उनसे ले सकते हैं समद सकते हैं sample sets खरीद सकते हैं जो भी और एक बात जान लीजे दोस्तों कि यह उद बहुत small batches म बनते हैं और फिर खतम हो जाते हैं आता रहता है नया उद आएगा कल फिर नया उद आएगा परसो नया उद आएगा इस तरीके से कुछ-कुछ महीनों पर नये उद आते हैं तो आप उनका इंतजार कीजिए और मज़ा उठाई और हमें बताइए कैसा लगा आज का episode परिया प्राफिम रिव्यू में तब तक के लिए टेक केर बावाय